पीच एक बड़ी खबर आ रहे गया अखिलेश यादाओ और राहूल गांदी की रैली में भीड बेकाबू हुई है दोनों ने ताओं के पहुँचते ही भीड बेकाबू हो गई पूलपुर में बिना बोले निकले राहूल और अखिलेश यादाओ बिना बोले निकल गई लो में लिए यहां पर कारेकरता नजर आ रहे हैं भीड नजर आ रही है फूल पूर में बिना कुछ कहे बिना कुछ बोले बिना लोगों को संबोधित किये राहुल और अखलेश यहां से लोट गए जिस तरह से भीड बेकाबू हो गई बेरिकेटिंग तोड़ कर या आगे जबा में भीड आई थी जिस पर कंट्रोल करना मुश्किल हो गया जिसके बाद राहुल और अखलेश रैली को संबोधित किये बगएर ही निकल गया समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस संयुक्त रैली यहां पर होनी थी संयुक्त रैली का आयूजन हुआ था और यहां पर आप देखे समाजवादी पार्टी के कारेकरता आपको नजर आएंगे हाथों में जंडा लिये नजर आएंगे और ये दोड़ते भागते नजर रहे हैं बताय चारा की भीड इतनी बेकाबू हो गई कि कंट्रोल नहीं किया जा सका और उसके बाद हालात को देखते हुए अखलेश यादव रहुलगान दी दोनों ही बिना कुछ कहे बिना संभोधन के ही लोट गए प्रयागराज के फूलपूर में दोनों की संयुक्त रैली होनी थी सर्वेश बारे सहयोगी इस वक्त फोन लाइन पर मौझूद है क्या जानकारी है सायुक्त जनसभा थी सायुक्त रैली थी कुछ भी नहीं कहा दोनों नेताओं ने और लोट गए ऐसे इस्तति क्यों बन गई देखे छटे चरण में प्रयागराज की दूर लोगसभा सीटों फूलपूर और इलाबाद पर मद्दान होना है और इसके लिए आज सुपर संदेता तमाम सियासी निताओं ने आज अपने प्रत्याशियों के समर्थन में की थी इसी कड़ी में इंडिया गडवन्दन के प्रत्याशी सपा प्रत्याशी जो वहां पूलपूर से हैं अमलना सिंग मौकर के समर्थन में राहूल गांदी और अकलेश यादो की सन्यूग्द जनसभा पूलपूर लोगसभा चेत्र के पड़िला में होनी थी लेकिन वहां पर आज जनसभा अस्थर पर एक भगदर का माहूल रहा पताये जा रहा है कि मंच पर जब अकलेश यादो भाशन देने के लिए पहुँचे उस वक्त वहां पर माइक बंद हो गया और बेकाबू भीड उनको सुनने के लिए मंच की तरफ बड़ी वहां पर बैरिकेटिंग तूट गई है और उसके बाद अफरात अफरीका माहूल हो गया दर्शक हमारे विज्वल में देख सकते हैं किस तरह से लोगों की चपले वहां पर बिक्री पड़ी है तमाब लोगों की टोपिया जंडे वहां पर बिक्रे पड़े हैं और अनतिर्या ये हुआ कि अखले शादो और राहूल गांदी को बगैर जंसभा को संबोधित किये वहां से वापस लोटना पड़ा खलांकि दूसरी जंसभा उनकी मुंगारी में कर्चना में होनी है जो कि इलाहाबाद संस्दी सीट के लिए होनी है लेकिन वहाँ पर पूलपूर की जंसभा में अकलेश यादो और राहूल गांदी लेकिन आप आशनल के ही वापस लिकले हैं फिर को आप और बेकाबू हो गई है तस्वीर इसक्त अब आपको दिखा रहे हैं